द्रभंगा वासियों के लिए डियेम एश्म त्याग राचन ने एक महतपूर्ण जार्ग कारी दिया है आपको बता दें खुसकबरी है द्रभंगा वासियों के लिए खासकर बता दें कि तीन मरीजों ने कोरोना की जंग जीत लिया है होम कुरंटैन में भेजे जाएंगे जिला दिकारियों उनके स्वास्थ होने पर बढ़ाय दिया है जिला में दो और नए कोरोना पॉजिटिव मरीज भी मिले हैं आपको बता दें ये दो कोरोना पॉजिटिव सुवा सुवा एक हबर आ गई थी और इस दो पॉजिटिव मरीजों ने कोरोना का जंग जीत लिया है वे सभी पुर्ण स्वास्थ हो गये हैं आज 24 घंटे के अंदर दो बार इन लोगों की जाच कराई गई दोनों बार जाच रिपोर्ट निगेटिव आया है इस पर काड़ DMCH प्रसासन दोरा उक्त तीनों मरीजों के पुर्ण स्वा देने पर हर्स व्यक्त किया है यह पहला मामला है द्रफंदा जिला में कि जो क्रोना पोजिटिव मरीज थे वो स्वस्त होकर घर जा सकेंगे उन्होंने DMCH के सभी चिकित्सकों पारा मीडिकल स्टाप्स सभी कर्मियों सहे तीनों मरीजों को बधाई दिया है आपको बता दे इस बीच जांच के कर्म में जिला में दो और व्यक्तियों में करोना बिमारी की पुष्टी हुई है इसमें एक व्यक्ति हर्मान नगर के गोधेला पंचायत के हैं जो तीन मई को ट्रक से यहां आये थे एवं दुसरे व्यक्ति बेनीपूर परखंड के हैं जो साथ मई को ट जिटिक मरीज की संख्या है वो सोला हो गई है वहीं जिला अधिकारी द्वारा बताया गया कि इन लोगों के जिला में प्रवेश करते ही कुरेंटाइन कर दिया गया था इसलिए इनसे किसी दुत्रे व्यक्ति के सरंकमी संक्रमित होने हो जाने की संभावना नहीं है कहा कि इन्हें डीम सीच के आईसलेशन वार्ड में सीप्ट कर चीकिस्ता की जा रही है इसके साथ ही उनके निकट संपर्क में आये सभी व्यक्तियों के पहचान की जा रही है जिला दर्भंगा के डीम एसमत्याग राजनलागातार इन सभी लोगों को पर नजर बनाए हुए ह और आप सभी लोगों से भारत उद्यसमाचार एक निवेदन पुर्वक आगरह कर रहा है कि आप घरों में रहें लॉक्डॉन का पालन करें सेर और सब्सक्राइब इस चनल को जरूर करें देखते रहें भारत उद्यसमाचार आपको बता दें कि लगतार लॉक्डॉन के बी है जो ट्रेनों से आ रहे हैं उनके उपर भी नजर बनाने के लिए कहा गया है और खासकर जो लोग ट्रेन से नहीं अगर सरक मार्ग से आ रहे हैं पैदल आ रहे हैं उनके उपर ज्यादा नजर बनाये रखने की जरूरत है अगर इन लोगों में से किसी लोग अगर कोई लो